Hello students, कैसे हैं आप? तब चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet है आपकी worksheet number 11, reading champion English की है ये। डेट है 29 जनवरी। यहाँ क्लास आपकी थर्ड है और वीक है सेकेंड। थीम है फ्रूट्स एंड फ्लावर्स। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। Good morning dear children, let me introduce to a little bush name Rosa. ठीक है, हम आपको बुश का मतलब होता है झाड़ी, छोटी झाड़ियाँ से मिलवाते हैं जिसका नाम है रोज़ा। ठीक है, hello my dear children, hello मेरे प्यारे बच्चों, I am Rosa the Rosa bush. ठीक है, मैं कौन हूँ? रोज़ा। उसके बाद डू यू रिमेंबर एनी, क्या आपको एनी याद है? I have grown up in the garden. Her mother loves to smell of my roses. उसकी मदर को जो है मेरे रोजेस के स्मेल बहुत पसंद है। Sometimes she takes she takes one of roses for prayer और at time put one in her hair. तो कुछ टाइम पे वो उसकी मदर क्या करती है, रोज़ को पूजा के लिए यूज़ करती है और कई बार वो अपने बालों में भी लगा लेती हैं। ठीक है, her grandmother makes gulkand using my, तो उनके जो ग्रैंडफादर हैं, जो उनके दादाजी हैं, वो गुलकंद बनाते हैं, ठीक है, मेरे फ्लावर्स को यूज़ करके। Everyone in her family loves me, उनकी फैमिली में हर कोई मुझसे प्यार करता है। Now tell me dear children, do you like flower? Now अब बच्चों आप बताओ कि आपको फ्लावर पसंद है? तो यस, बिल्कुल आपको फ्लावर पसंद होंगे। Great, write the names of name of a few flowers that you like. आपको कुछ फ्लावर्स के नेम लिखने हैं जो कि आपको पसंद है। लाइक आप लिख सकते हो रोज़, ठीक है, आप लिख सकते हो लिली, आप लिख, लिख सकते हो ट्यूलिप, ठीक है, और आप लिख सकते हो sunflower, S U N F L O W E R, sunflower लिख सकते हो, लोटस लिख सकते हो, L O T U S. अब आगे चलते हैं। A part of Rosa the rose bush, Annie has also planted tree that give fruits. तो रोज़ मतलब रोज़ के अलावा, रोज़ जो प्लांट था उसके अलावा एनी ने जो प्लांट ट्री उगाए थे उस कुछ उसमें से फ्रूट के ट्री भी थे, मतलब कुछ फल के भी पौधे थे, कुछ उसमें से फल के भी पौधे थे। Let us rearrange the letters to write the names of the fruit in the given blank. तो यहाँ पे क्या करना है, इन लेटर्स को रीअरेंज करना है और यहाँ पे हमें फ्रूट्स के नाम बताने हैं कि कौन कौन से फ्रूट हैं। तो ये है बच्चों मैंगो, तो इसकी स्पेलिंग होती है M A N G O, mango. और ये है एप्पल, तो इसकी स्पेलिंग होती है A double P L E, apple. ये है orange, O R A N G E, orange. ये है बनानास, तो B A N A N A S, bananas. ठीक है, अब देखते हैं कि वाक्य के लेकर सुझाव दिया गया है। बच्चों के साथ सर्दियों के मौसम में उगने वाले फूलों और पौधों की देखभाल करने के बारे में चर्चा कीजिए। तो बच्चों ये थी आपकी आज की worksheet. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलता है बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।